लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले पैसे कमाना इतना आसान काम नहीं होता, खास कर जब आप मध्यमवर्ग से आते हो आज हम आपको ऐसे शक्स की कहानी बताएंगे जुन्होंने बच्पन में ही किताबों से दूरी बना ली और जूट के भारी बोरे उठाने लग गए मोहर साहू 12 साल की उमर में लेबर का काम करने लग गए थे उन्हें नहीं पता था तक दीर ऐसी पलटेगी की एक दिन वो एक करोड टरनोवर के मालिक हो जाएंगे रांची में दो मंजला घर के मालिक मोहर सुर पालन का बिजनेस करते हैं उनके पिता रिक्षा चलाते हैं और मां भुने चावल बेचती हैं पिता के उपर चार बच्चों का भार था वो रोजाना सिर्फ दस रुपए कमा कर लाते थे साहू ने बताया कि मेरी मां दो या तीन रुपए तक रोजाना फैमिली इंकम में जोडती थी जब मैं पांचवी क्लास तक पहुँचा तो मेरे पिताजी ने मुझे फ्री सरकारी स्कूल में डाल दिया मैंने जैसे तैसे साथवी पार की लेकिन पिताजी आगे का खर्चा नहीं उठा पा रहे थे मजबूरी में स्कूल छोड़ना पढ़ा 12 साल की उमर में लेबरिंग का काम करने लगा प्रोड़ना के काम से मुझे 2-3 रुपए मिलते थे 6 महीने लगतार लेबर का काम करके साहू ने रिक्षा परियवेक्षक में जॉब शुरू की साहू इस बात से खुश था कि उसके सालरी से 15 रुपए महीना की राया दे पा रहा है तब से साहू ने सोच लिया कि वो कैसे भी करके साल में 30 रुपए सालरी जरूर बढ़ाएगा मोहर के ससुराल वाले सुर पालन का काम करते थे उन्होंने उनसे सुर पालन करने की सलहा ली इस दोरान वे बिरसाइगरी कल्चरल युनिवर्सिटी के वेटिन रीड डिपार्टमेंट के डीन संत कुमार से मिले साहू ने सुर पालन व्यवसाय से जुडने की ट्रेनिंग ली अपनी बचत से 81 था कि ये पैसों से 10 सुर खरीदे पहली बार जब उन्होंने सुर बेचे तो उन्हें 10,000 रुपै मिले मोहर को यकीन नहीं हो रहा था कि उन्हें सुर के बिजनेस से इतने पैसे मिलेंगे उन्हें लगा कि वह सही रास्ते पर हैं और फिर उन्होंने इस बिजनेस में और पैसे इन्वेस्ट करने शुरू कर दिये सिर्फ दो सालों में उनके पास 45 सुर हो गए और 1990 में उनका टरन ओवर एक लाख पहुँचा ऐसे करते करते इस साल सुर पालन से उनका कुल टरन ओवर एक करोड था करोड पती बनने के बाद भी उनका धंदा सुर पालन ही है अब यह दूसरे लोगों को सुर पालन की ट्रेनिंग और प्रेर ना देते हैं